नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम अलेकुम नई सुभा के इंडिपेंडिन्ट लिविंग प्रोग्राइम के और्डियो लेर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूम इस दुरानी आज हम बनाना सीखेंगे मीठा दलिया मीठा दलिया बनाने के लिए हमें जिन लग्सा की ज़रुरत है उन में शामिल हैं दूद एक किलो गंदुम कदलिया एक पाउ चीनी सिक्स टेबल स्पून बदाम वन टेबल स्पून पिस्ता वन टेबल स्पून कोकोनट पउडर वन टेबल स्पून चोटी इलाइची एक अदद पानी हस बिजरूरत तरकीब दलीय को पहले अच्छी तरह से धो लें फिर इसे 15-20 मिनट तक भीगो लें फिर एक पतीली में भीगा हुआ दलीया और इलाइची डाल कर इसे उबालने के लिए रखतें जब दलीय का पानी खुश्च होने लगे तो आप इसमें दूद और चीनी डाल कर इसे 5 मिनट तक पकाएं 5 मिनट बाद चूला बंद कर दें और दलीया बाल में निकाल लें फिर उपर से आप इसमें बदाम, पिस्ता और पिसे हुए खोपरे की गार्निशिंग करें मज़ेदार मीठा दलीया तैयार है इसे सर्फ करें और इंजाय करें ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी में फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए अल्ला हाफ़ज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानब से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराय इस्तमाल कीजिए